नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। फ्रेंड्स, जैसा कि आपसे काफ़ी मुझे शिकायतें मिल रही हैं कि वीडियो की क्वालिटी कमज़ोर है, यानी साफ़ दिखाई नहीं दे रहा है। तो फ्रेंड्स, आपको मैं एक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा मेरे वीडियो से रिलेटेड कि मेरे वीडियो की की मेमो जो साइज़ है वो कितनी होती है। देखो, पंद्रह मिनट का मेरा वीडियो होता है, उसकी साइज़ होती है जो सात सौ बीस एम पी फोर में इसकी साइज़ होती है टोटल तैंतीस point one seven M B, यानी तैंतीस एम बी लगा लो आप। और जो पंद्रह मिनट का ही वीडियो है और इसकी तीन सौ साठ पी एम पी फोर पे इसकी साइज़ होती है पच्चीस एम बी की, पच्चीस पॉइंट पाँच नौ एम बी की। तो आप फ़र्क कर सकते हैं कि सात सौ बीस पी पर हम देखते हैं पूरी एच डी क्वालिटी के, तो हमें सिर्फ आठ एम बी का ही नुकसान हो रहा है। ये इसलिए ऐसा कि ये स्क्रीन रिकॉर्डर के वीडियो हैं, जो कैमरा होता है ना उसके वीडियो काफ़ी बड़ी होते हैं, अस्सी एम बी के लगभग होते हैं। तो आठ एम बी वेस्ट करने के लिए आप वीडियो की क्वालिटी कमज़ोर क्वालिटी में न देखें, इसे आप एक हज़ार अस्सी एक हज़ार अस्सी एम पी पे भी देख सकते हैं। उस पर भी बस एक दो जो एम बी का ही नुकसान उठाना पड़ेगा वो आपको। वो पैंतीस छत्तीस एम बी की साइज़ का पंद्रह मिनट का वीडियो, ये दस मिनट का होगा तो ये वीडियो काफ़ी देखना पच्चीस तीस एम बी में आपका काम चल जाएगा। तो फ्रेंड्स, जो थ्री डॉट्स होते हैं उनमें सेटिंग में जाके अपनी क्वालिटी वीडियो की शुरू में ही बढ़ा लें फ्रेंड्स। और अगले वीडियो में ये बातें आपको नए बतानी करें बतानी पड़े, ऐसी आशा करता हूँ मैं। तो फ्रेंड्स, आज के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस शुरू करता हूँ मैं जल्दी से। फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय आईसीसी की सदस्यता छोड़ने वाला पहला देश है बुरुंडी। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पहला देश है इस तरह की क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय संस्था है। अगला है अंतर्राष्ट्रीय सोलर संगठन इंटरनेशनल सोलर अलायंसेज का लेटेस्ट न्यू मेंबर है, नया सदस्य देश है गिनी। गिनी देश है, इसका मुख्यालय गुड़गांव में ही है, आपको पता होगा, गुड़गांव में है, दिल्ली के पास। और फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, यूनेस्को ने किस शहर को वर्ल्ड बुक कैपिटल 2019 घोषित किया है? ये है शारजाह, यूएई का शहर है शारजाह, वर्ल्ड बुक कैपिटल। और फ्रेंड्स, थोड़ी सी क्वालिटी में कम कमी आती है, वो पहले पेज में ही आती है, उसके बाद इम्प्रूव हो जाती है लगातार। देखो, ये दूसरे पेज में आप आ रहे हो तो क्वालिटी थोड़ी सी इम्प्रूव हो गई। और फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, भारत में मोबाइल वॉलेट और पेमेंट के लिए तेज ऐप किस कंपनी ने लॉन्च किया है? गूगल, सभी को पता होगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। बीस। और बीसीसीआई का नया एसोसिएट मेंबर नया एसोसिएट मेंबर बना है पुदुचेरी। अब ये रणजी टीम रणजी ट्रॉफी खेल सकेगा। अगला क्वेश्चन है, विदेश मंत्री ने कहाँ पर देश के पहले विदेश भवन का उद्घाटन किया है? ये है मुंबई। मुंबई में पहले विदेश भवन का काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही है, छः महीने के टॉप ट्वेंटी। अगला है, रोबोट को नागरिकता प्रदान करने वाला पहला देश कौन सा है? ये है सऊदी अरब। उस रोबोट का नाम क्या है ये भी पूछ सकता है, तो ये है सोफिया। और फ्रेंड्स अगला है, विश्व के सबसे बड़े दहन अनुसंधान केंद्र कंबशन रिसर्च सेंटर का उद्घाटन कहाँ हुआ है? ये आईआईटी मद्रास में, तमिलनाडु में है जो, वहाँ पर हुआ है इसका। और फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है, किस मंदिर को स्वच्छ भारत आइकॉनिक प्लेस घोषित किया गया है? स्वच्छ भारत आइकॉनिक प्लेस किस मंदिर को घोषित किया गया है? ये मीनाक्षी मंदिर मदुरई का। अगला है, मेघालय के नए गवर्नर कौन बने हैं? गंगा प्रसाद। देखिए मैं हर वीडियो में आपको छोटी मोटी ट्रिक बताता रहता हूँ, तो इसमें भी देखो मेघ निकाल लो, मेघ मतलब बादल होता है, और इसमें गंगा, दोनों पानी से रिलेटेड हैं, तो आसानी से इनको रिलेटेड करके आप आसानी से ये जवाब निकाल सकते हो। वैसे रटते रहो, शायद आप अरुणाचल प्रदेश के कराते इसको, लेकिन गंगा दोनों पानी से रिलेट कर दिया मैंने। ज़्यादा रटोगे तो मतलब नहीं याद रहता, थोड़ा सा ट्रिक यूज करोगे तो आपकी मेमोरी में हमेशा के लिए रह जाता है। फ्रेंड्स आपके लिए अगला क्वेश्चन है, हैदराबाद में 28 से 30 नवंबर तक कौन सा सम्मेलन हुआ? यह है वैश्विक उद्यमशीलता सम्मेलन, मेजबान था इसका नीति आयोग। ये पहले ही घोषित हो चुका था, इस कारण से इम्पोर्टेंट है, बहुत पहले चर्चा में रहा था ये। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति पद हेतु चुनाव की तारीख कितनी थी? राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव की तारीख थी 17 जुलाई 2017। और किस टाइम उन्होंने शपथ ग्रहण की, किस दिन? पच्चीस पच्चीस जुलाई 2017। और किन्होंने शपथ दिलाई? जे एस केर ने। और कितने वोट परसेंट रहे उनके? 61.37%। और अगला है, भारत सरकार ने रोहिंग्या शरणार्थियों की सहायता हेतु कौन सा अभियान चलाया कि बांग्लादेश में रोहिंग्या शरण, ये है ऑपरेशन इंसानियत। अगला क्वेश्चन आपके लिए, यूनेस्को ने India's first world heritage city विश्व विरासत शहर किसे घोषित किया है? यह है अहमदाबाद को। विश्व बहुत ही अधिक चर्चा में हो गया था, आपको याद ही होगा इजी क्वेश्चनों में। और फ्रेंड्स अगला है, बाल श्रम चाइल्ड लेबर को प्रोत्साहित करने के लिए कौन सा पोर्टल शुरू किया गया है? ये पेंसिल पोर्टल है। पेंसिल पोर्टल चाइल्ड लेबर को हतोत्साहित करने के लिए शुरू किया गया है, इंपॉर्टेंट बनता है। अगला क्वेश्चन है V V P A T. V V P A T की full form voter verifiable paper audit trail. कई बुक्स में वेरीफाइड भी लिख रखा है, voter verified paper audit trail, तो वेरीफाइएबल पे मैं सही जाता हूँ। और अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड एलिफेंट डे पर 12 अगस्त को गज यात्रा किस मंत्रालय ने शुरू की थी?
गज यात्रा किस मंत्रालय ने? वन मंत्रालय, फॉरेस्ट एंड इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री ने। और भारत में कुल एलिफेंट्स कितने हैं? हाथियों की गिनती भी की गई सत्ताईस हज़ार तीन सौ बारह। और सर्वाधिक हाथी कर्नाटक में छः हज़ार उनचास, असम सेकंड, केरल थर्ड। और अगला है विश्व साक्षरता दिवस किस दिन होता है? आठ सितंबर को। और इसका थीम क्या था? आपने दिवसों से क्वेश्चनों की डिमांड की थी, इसलिए मैं ये क्वेश्चन लेके आया हूँ। इसका थीम था literacy in a digital world, ये लिख रखा। अगला क्वेश्चन है, सात कार्यक्रम किसने लॉन्च किया? नीति आयोग ने लॉन्च किया। सात की फुल फॉर्म भी दे रखी है, sustainable action for transforming human capital. तो ये थे फ्रेंड्स बीस इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। और फ्रेंड्स अब आपको एग्जाम जो आपको देना है उसकी थोड़ी सी प्लानिंग बता देता हूँ, आपके साथ शेयर करता हूँ। देखिए, पहले सबसे पहले चारों पार्ट चालीस चालीस नंबर के हैं। सबसे पहले आप उनमें से कीजिए बीस बीस क्वेश्चन, तीनों पार्ट्स, तीनों पार्ट्स में, चार नहीं तीन पार्ट्स हैं, एक वो पंद्रह पंद्रह पंद्रह, तो इनके बीस बीस क्वेश्चंस आप कीजिए तीनों पार्ट्स के। उसके बाद पहले रीजनिंग को कंप्लीट करने की सोचिए। रीजनिंग में जो बच जाते हैं, जो जिस क्वेश्चन में आप उलझते हो उस पर दोबारा टाइम मिल जाए कि दोबारा आने का, एक बार उसको छोड़ दें और दोबारा उस पर दोबारा, क्योंकि माइंड फ्रेश हो जाता है तो उसके सोल्व होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और अगली ये प्लानिंग है कि तीस क्वेश्चन है जो लैंग्वेज वाले, तीस के तीस एक साथ कर दीजिए, एक भी मत छोड़िए उनमें बाद के लिए। और रीजनिंग में छोड़ सकते हैं, और जीके और साइको ये ये भी उनकी तरह जो <clears throat> लैंग्वेज वाले हैं उनकी तरह एक साथ ही करने हैं रीजनिंग के। और ये तो फ्रेंड्स सबसे पहले रीजनिंग को कंप्लीट करने की सोचिए, पहले बीस बीस तीनों पार्ट्स के, फिर रीजनिंग के चालीस क्वेश्चन कंप्लीट। तो ये प्लानिंग है मेरी, और पहले से ही तैयार रहें इस प्लानिंग के साथ। और फ्रेंड्स जो क्वेश्चन का जवाब सही दिया था उनके नाम है आपके सामने, या बाजी देवा, मोहित कपूरिया, स्मृति चौबे, अजय कश्यप, पूनम लाकड़ा। पांच ही पूरे एक दिन चौबीस घंटे में सिर्फ पांच ही सही जवाब दिया है। और फ्रेंड्स आज के सवाल भी पूछ लेता हूँ अगले वीडियो में जिनको मैं शामिल करूँगा, वो हैं कि I N S Kalvari, I N S Kalvari क्या है, I N S Kalvari क्या है, और समुरई तेते ये किस खेल से संबंधित हैं, समुरई तेते किस खेल से संबंधित हैं, क्यों चर्चा में रही, और झारखंड में इसने ब्रांड एम्बेसडर किस लिए बनाया गया है, और इसको कौन सा अवार्ड मिला राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड्स में, ये आपको बताना है। और फ्रेंड्स आशा करता हूँ कि आप मेरी वीडियो अच्छी क्वालिटी के साथ ही देखेंगे। एक हज़ार अस्सी एम पी फोर आपका ज़्यादा डाटा का नुकसान नहीं होगा, इसी पे देख लीजिए आप, सिर्फ दस एम बी ज़्यादा नुकसान होगा आपका। तो फ्रेंड्स मेरे को तो कोई फ़ायदा नहीं है, आप चाहे एक सौ चौवालीस पी में देखें कि आप एक सौ एक हज़ार अस्सी पे देखेंगे तो ये सोच रहे हो मेरे को फ़ायदा होगा, आपको ही अच्छी क्वालिटी मिलेगी। तो फ्रेंड्स धन्यवाद करता हूँ आपका, बेस्ट ऑफ लक एग्ज़ाम के लिए।